Hello students, welcome to IGNOU buddy. तो देखिए, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ आपके इग्नू के दिसंबर 2023 टर्म एंड एग्जाम रिजल्ट के बारे में। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आपके दिसंबर 2023 के जो एग्ज़ाम हैं वो स्टार्ट हो चुके हैं और एग्ज़ाम को स्टार्ट हुए 8 से 9 दिन ऑलरेडी हो चुके हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम हो भी चुके हैं। तो अब स्टूडेंट्स के मन में ये डाउट है कि जो एग्ज़ाम का रिजल्ट है वो कब तक अपडेट होता है इग्नू में। तो देखिए, मैं आपको बता दूँ कि जो पिछली बार का रिजल्ट है, यानी कि जून 2023 के जो एग्ज़ाम थे उनका जो रिजल्ट अगर मैं बताऊँ आपको, तो रिजल्ट नॉर्मली आपका एग्ज़ाम स्टार्ट होने के 20 से 25 दिन बाद पहला अपडेट आता है एग्ज़ाम का, यानी कि रिजल्ट का पहला अपडेट आपका एग्ज़ाम स्टार्ट होने के 20 से 25 दिन बाद आ जाता है। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो, जब भी आपका कोई भी टर्म एंड एग्जाम का रिजल्ट अपडेट होता है तो यहाँ पर लिंक उसका अपडेट किया जाता है। और यहाँ पर अभी तक दिसंबर 2023 टर्म एंड एग्जाम रिजल्ट का कोई भी लिंक अपडेट अभी तक नहीं किया गया है। जब भी रिजल्ट आएगा तो यहाँ पर ही आपका लिंक अपडेट किया जाएगा। उसके बाद से आप इस तरह से ओपन करके उसको अपने रिजल्ट को चेक कर सकते हो। खैर, ये तो आपका अभी जून 2023 का पोर्टल है। यहाँ पर अभी पोर्टल स्टार्ट भी नहीं हुआ है आपका दिसंबर 2023 टर्म एंड एग्जाम रिजल्ट का। वैसे पिछली बार की बात करें तो 25 दिन बाद, जो 25 से 30 दिन बाद आपका जो फर्स्ट रिजल्ट अपडेट है वो आ जाता है। दूसरी अगर मैं बात करूँ कि किन स्टूडेंट्स का रिजल्ट फर्स्ट अपडेट में आ सकता है, तो देखिए वो स्टूडेंट्स जिनका एग्ज़ाम 1 दिसंबर से लेकर 6 से 7 दिसंबर के बीच में हो चुका है, उन स्टूडेंट्स के चांसेस ज़्यादा होते हैं रिजल्ट आने के, क्योंकि उन स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम पहले हो चुका है और उन स्टूडेंट्स को एग्ज़ाम दिए हुए 25 दिन हो जाते हैं, तो इसीलिए चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं कि आपका रिजल्ट पहले अपडेट में आ जाए। उसके अलावा ये बहुत सारी चीज़ों पे भी डिपेंड करता है, जैसे कि आपकी जो इवैल्यूएशन सेंटर है वो कौन सी है। आप अगर लखनऊ इवैल्यूएशन सेंटर से बिलोंग करते हो या फिर आप दिल्ली इवैल्यूएशन सेंटर से बिलोंग करते हो तो मोस्ट प्रोबेबली आपका जो रिजल्ट है वो पहले अपडेट किया जाता है, क्योंकि लखनऊ इवैल्यूएशन सेंटर और दिल्ली इवैल्यूएशन सेंटर जो है इग्नू में अलग-अलग इवैल्यूएशन सेंटर होते हैं अलग-अलग एरिया के हिसाब से। तो अगर आप लखनऊ या दिल्ली इवैल्यूएशन सेंटर से बिलोंग करते हो तो आपका रिजल्ट पहले आने के चांसेस होते हैं, क्योंकि ये देखा गया है कि पिछली बार के रिजल्ट में भी और उससे पिछली बार के रिजल्ट में भी जो लखनऊ इवैल्यूएशन सेंटर है वो रिजल्ट को जल्दी अपडेट करते हैं और फास्ट अपडेट करते हैं।
और जो इवेलुएशन सेंटर है उनके मुकाबले अगर देखा जाए तो ये जो दिल्ली और लखनऊ इवेलुएशन सेंटर है ये फास्ट रिजल्ट अपडेट करते हैं। तो अगर आपका इवेलुएशन सेंटर इन दोनों में से कोई सा है तो चांसेस ज़्यादा है कि आपका जो रिजल्ट है वो फर्स्ट अपडेट में आ जाएगा। तो ये दो बड़े फैक्टर हैं जिस पर डिपेंड करता है कि आपका जो रिजल्ट है वो कब अपडेट होगा। वैसे अगर आपके एग्जाम को दिए हुए 20 से 25 दिन हो चुके हैं तो चांसेस होते हैं कि आपका रिजल्ट पहले अपडेट में, और अगर पहले में नहीं आता है तो दूसरे अपडेट में आ सकता है। तो ये दो बड़े फैक्टर मैंने आपको बता दिए जिस पर डिपेंड करता है कि आपका जो रिजल्ट है वो कब आएगा। दूसरा, जब भी यहाँ पर लिंक अपडेट होगा दिसंबर 2023 टर्म एंड एग्जाम रिजल्ट के लिए, मैं आपको इस चैनल पर ज़रूर अपडेट कर दूंगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना। सो I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगती है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना और इग्नू से रिलेटेड हर अपडेट और information के लिए IGNOU buddy channel को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। So thanks for watching this video, thank you so much.